बिहार में बीजेपी के नए अध्यक्ष बने दिलीप जायसवाल ने अपनी ताकत दिखानी शुरू कर दी है। बीजेपी में अध्यक्ष पद की कितना महत्वपूर्ण होता है, कितना ताकतवर होता है, वो उन्होंने बताना शुरू कर दिया है। ऐलान किया है सभी विधायकों के लिए, मंत्रियों के लिए, उप मुख्यमंत्रियों के लिए कि आपको जनता के बीच जाना शुरू करना पड़ेगा, जनता से संवाद स्थापित करना पड़ेगा, उनकी शिकायतें सुननी पड़ेंगी, उनका हल निकालना पड़ेगा, यानी कि एक्टिव मोड में आ जाइए, चुनाव करीब हैं। अध्यक्ष बनते ही ये फरमान उनका आ गया है। तो इसके पीछे की पूरी क्या कहानी है, मैसेज कितना पहुंचा, कितना अमल पे लाया जाएगा, इसके बारे में विस्तार से बात करेंगे हमारे वरिष्ठ साथी पंकज जी। पंकज जी, अध्यक्ष पद बीजेपी में महत्वपूर्ण होता है, किसी से छिपा नहीं है। कल तक जो कभी कोषाध्यक्ष रहे, एमएलसी रहे, मंत्री रहे, अब वो अध्यक्ष बन गए हैं और वो अब डिप्टी सीएम सभी मंत्रियों के लिए, सभी विधायकों के लिए फरमान जारी कर रहे हैं कि जनता के बीच जाइए, संवाद बनाइए, उनकी सुनिए, उनकी शिकायतों का हल निकालिए। तो इसको कितना पॉजिटिव वे में लिया जा रहा है, ये फरमान कैसे आया?
देखिए, आपको बताएं कि बीजेपी का एक कार्यक्रम हर उस स्टेट में होता है जहां बीजेपी सरकार में होती है, उसको जन सहयोग कार्यक्रम कहते हैं।
हम्म, जी। जी।
और ख़ास तौर पर जब बीजेपी संगठन से निकला हुआ कोई नेता होता है और वो चाहे अध्यक्ष के पद पर हो, तो जन सहयोग कार्यक्रम को पूरा करने का दिशा निर्देश वो जरूर देता है।
जी।
अब देखिए, पिछले कुछ समय से ये जन सहयोग कार्यक्रम हो नहीं पा रहा था और इसकी बड़ी वजह ये थी कि सम्राट चौधरी उप मुख्यमंत्री थे। लोकसभा चुनाव से पहले सम्राट चौधरी अध्यक्ष भी बने, फिर उप मुख्यमंत्री भी बने और उसके बाद जब लोकसभा चुनाव का परिणाम आ गया तो ये बात साफ होने लगी कि सम्राट चौधरी एक पद पर रहेंगे।
जी।
तो सम्राट चौधरी उप मुख्यमंत्री रहे और पार्टी ने फैसला किया कि दिलीप जायसवाल अध्यक्ष रहेंगे। अब आपको ये मालूम है कि दिलीप जायसवाल बीसों साल से पार्टी के कोषाध्यक्ष रहे हैं, तो मतलब आप समझ लीजिए कि पार्टी को भली भांति वो समझते हैं क्योंकि पार्टी के वफादार सिपाही रहे हैं।
जी। जी।
और कोषाध्यक्ष का मतलब होता है, और वो भी तकरीबन बीसों साल से, तो आप समझ सकते हैं कि उनका पार्टी के प्रति किस तरह का लगाव रहा है।
हम्म। हम्म।
अब पार्टी ने उनको अध्यक्ष का पद दे दिया। अब अध्यक्ष का पद दे दिया तो वो दिल्ली आते हैं, जेपी नड्डा से मिलते हैं जो कि राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, और उसके बाद जैसे ही वो पटना लौटते हैं तो आप समझ लीजिए कि सरकार में उनसे सीनियर मंत्री हैं दो, दो उप मुख्यमंत्री, क्योंकि ये मंत्री हैं वो दो उप मुख्यमंत्री हैं, इनसे सीनियर है सरकार में, लेकिन अध्यक्ष के तौर पे क्योंकि पार्टी का अध्यक्ष सबसे सीनियर होता है, तो अध्यक्ष के तौर पर इन्होंने फरमान जा, जारी कर दिया कि जितने भी मंत्री विधायक उप मुख्यमंत्री हैं वो जन सहयोग कार्यक्रम के तहत कार्यकर्ता और शिकायतकर्ता से मिलें।
जी। जी। जी।
जिस तरीके से नीतीश कुमार जनता दरबार लगाते हैं उसी तरीके से आप भी जनता दरबार लगाइए और सिर्फ जनता दरबार ही नहीं लगाइए बल्कि शिकायतों का निपटारा करिए।
हम्म। जी।
उसके लिए उन्होंने डेट तक फिक्स कर दिया। तो अब आप समझ लीजिए कि सिर्फ अंतर यह है कि मंत्री और विधायक पार्टी ऑफिस में लगाएंगे और जो उप मुख्यमंत्री हैं वो अपने आवास पर लगाएंगे, लेकिन ये जनता दरबार लगाना सबको है।
जी।
नीतीश वाला प्लान सबको मानना है, जनता से मिलना है, कार्यकर्ता से मिलना है और उनकी जो सुनवाई है उसको पूरी करनी है, उनकी जो शिकायत है फौरन उस पर अमल करना है और इस तरीके से ये दिखाना है कि ये पार्टी कार्यकर्ताओं के लिए समर्पित है, ये पार्टी जनता के लिए समर्पित है और इसी नीति पर बीजेपी आगे भी बढ़ती रहेगी।
जी।
इस तरीके से दिलीप जायसवाल ने फरमान जारी किया।
बिल्कुल।
तो मैंने जो आपको बताया वो ये बताया कि दरअसल अब अध्यक्ष की भूमिका में आ चुके हैं दिलीप जायसवाल।
हम्म।
सरकार में वो आ, सम्राट चौधरी से जूनियर हो सकते हैं, सरकार में वो विजय सिन्हा से जूनियर हो सकते हैं, लेकिन पार्टी ने उनको अध्यक्ष बनाया है तो पार्टी में वो सीनियर मोस्ट है।
हम्म। जी। हम्म।
इसलिए सीनियर मोस्ट सिपाही के नाते उन्होंने ये फरमान जारी किया अपने पार्टी के नेताओं को, अपने पार्टी के विधायकों को, अपने पार्टी के उप मुख्यमंत्रियों को कि आप जनता दरबार लगाना शुरू करिए, आप जन सहयोग कार्यक्रम के तहत लोगों से मिलना शुरू करिए और ये मिलना आपका काम है।
जी। हम्म।
दरअसल देखिए इसके पीछे एक रणनीति भी है।
जी।
रणनीति ये है कि जब जब पार्टी सत्ता में आती है तो जो कार्यकर्ता हैं वो उपेक्षित महसूस करते हैं।
बिल्कुल।
इस लोकसभा चुनाव में भी कार्यकर्ताओं में उस तरह का उत्साह देखा नहीं गया था। दरअसल जो उत्तर प्रदेश की स्थिति है, बिहार की भी स्थिति कमोबेश वही थी। ऐसा लग रहा था कि नेता जीत जाते हैं, मंत्री बन जाते हैं, लेकिन कार्यकर्ताओं की अवहेलना होती है।
जी।
और इसीलिए दिलीप जायसवाल ने अपने स्टेटमेंट में कहा भी है कि कार्यकर्ता ही हमारा परिवार है और हम कार्यकर्ता ही हमारी पार्टी की रीढ़ होती है। तो इस जी हाँ, हाँ,
ऐसे कुछ बयान उत्तर प्रदेश में केशव प्रसाद मौर्य भी दे रहे हैं।
आप केशव प्रसाद मौर्य दे रहे हैं क्योंकि कार्यकर्ताओं ने अपनी ताकत का एहसास करा दिया ना। आप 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 देखिए, बिल्कुल हाँ, लोकसभा चुनाव में मायने अलग अलग निकाले जा रहे हैं।
हम्म, हालांकि दोनों जगह मायने अलग निकाले जाते हैं। जी।
दरअसल यहाँ केशव प्रसाद मौर्य किसी और को निशाने पे लेकर के कह रहे हैं कि उनके नेतृत्व में कार्यकर्ताओं की अवहेलना हो रही है, लेकिन वहां पर दिलीप जायसवाल का कहना है कि कार्यकर्ताओं की अवहेलना नहीं होगी।
हम्म। जी। हम्म।
और देखिए इसकी बड़ी वजह भी है, 2025 में चुनाव है और 2025 में आपको चुनाव लड़ना है जहां पर हजार, दो हजार, तीन हजार, पांच हजार, पांच सौ चौसठ, बारह वोट से आप जीतेंगे और हारेंगे।
जी। हम्म।
अब आप ये जान लीजिए कि इस बार महज कुछ हजार वोट से सरकार बनी और बिगड़ी।
जी।
तो कई सारी ऐसी सीटें हैं, चौसठ वोट, 100 कुछ वोट, इवन मटिहानी के विधायक राजकुमार सिंह 333 वोट से जीते हैं। तो अब आप समझ लीजिए कि इस तरह जहां हार और जीत का फैसला होगा वहां कार्यकर्ता कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
विधानसभा का चुनाव आना है, उसकी तैयारी करनी है, उसके लिए जम करके लड़ाई करनी है, उसके लिए अपोनेंट बहुत माइटी है, वो काफी ताकतवर है और उससे आपको भिड़ना है।
जी। जी।
तो अब आप समझ लीजिए, जब तक आप कार्यकर्ताओं को उत्साहित नहीं करेंगे, जनता की शिकायत नहीं सुनेंगे, शिकायतों का निपटारा नहीं करेंगे, मंत्री जनता से मिलेंगे नहीं, जो संवाद का कार्यक्रम होगा नहीं, तो आप कैसे कहेंगे कि हमें फिर से वोट दीजिए?
हम्म। बिल्कुल।
क्योंकि जनता तो आपसे पूछेगी ना कि इतने सालों से हम आपको वोट दे रहे हैं और आप जब जीत जाते हैं, मंत्री बन जाते हैं, तो आप हमसे इतने दूर हो जाते हैं कि हम आप तक पहुंच नहीं पाते।
सबसे बड़ी शिकायत ही ये रहती है जब लोगों से मिलते हैं यहाँ कि वोट मांगने आते हैं फिर गायब हो जाते हैं।
यही है, हमारी आवाज आप तक नहीं पहुंच पाती। और, और जी हाँ, और आपको याद होगा कार्य समिति की बैठक हुई थी, उसमें नेता आए, भाषण दे दिए और मेरी कई कार्यकर्ताओं से बात हुई थी। उनका कहना था कि अरे ये लोकसभा चुनाव के बाद सारे मंत्री आए, सारे लोग आए, लेकिन ये अपना भाषण दिए, कोई हम लोग से संवाद का कार्यक्रम थोड़ी हो पाया, हमारी बात ये लोग थोड़ी सुने, अपनी बात कह के चले गए हैं।
हम्म। हम्म। जी।
और उसमें भी केवल ये कहते हैं कि मोदी जी ने ये किया, मोदी जी के कार्यक्रम को आगे बढ़ाइए, ये करिए, लेकिन हमारी क्या दिक्कतें हैं ये कोई सुनने को तैयार नहीं है।
हम्म, बिल्कुल।
दिलीप जायसवाल ने इस पर जोर दिया। दिलीप जायसवाल ने संगठन की मजबूती की बात की है, संगठन और सरकार में समन्वय कैसे बने इसकी पहल की है। और दिलीप जायसवाल ने यह बताने की कोशिश की है कि ये पार्टी संगठन पर आधारित है, कोई भी मंत्री या विधायक संगठन से बड़ा नहीं है, इसलिए उन्होंने संगठन को बड़ा प्रोजेक्ट करने की कोशिश की है।
जी।
और दरअसल इसकी जरूरत भी है, समय की मांग भी है, क्योंकि आपको आने वाले समय में चुनाव में जाना है और जब चुनाव में आप जाएंगे तो बिना संगठन के नहीं जा पाएंगे, बिना कार्यकर्ताओं के नहीं जा पाएंगे।
हम्म। जी। बिल्कुल।
और जहां पर आरजेडी के कार्यकर्ता हैं जिनसे आपको लड़ना पड़ेगा, भिड़ना पड़ेगा, सड़क पर संघर्ष करना होगा, मुद्दे को लेकर के लड़ना होगा, वहां बिना कार्यकर्ताओं की मदद से आप लड़ नहीं पाएंगे।
हम्म। बिल्कुल। जी। हम्म।
इसलिए जनता से कैसे बेहतर संवाद स्थापित किया जाए, कार्यकर्ताओं का मनोबल कैसे ऊपर बढ़ाया जाए और साथ ही साथ कैसे पार्टी के को आने वाले चुनाव के लिए तैयार किया जाए, इसकी कोशिश शुरू हुई है और दिलीप जायसवाल उसी को करने में लगे हुए हैं।
हम्म।
इसलिए आप कह सकते हैं कि इस तरह का काम तो नीतीश कुमार भी करते हैं।
अभी आप कुछ देर पहले कह रहे थे कि सीनियर जूनियर वाला मसला कि अभी, अभी कुछ दिन पहले तक जो दिलीप जायसवाल हैं वो जूनियर हुआ करते थे विजय सिन्हा के या फिर सम्राट चौधरी के, जो कि प्रदेश अध्यक्ष भी थे साथ में। तो अब जब ये फरमान जारी हो रहे हैं तो इसको लेकर जो दोनों डिप्टी सीएम वो सहज हैं कि नहीं है?
देखिए, सहज तो रहना पड़ेगा ना, क्योंकि केंद्रीय नेतृत्व का फैसला है और पार्टी में अध्यक्ष सर्वोपरि होता है, आपको मानना तो पड़ेगा।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म।
और अगर आप नहीं मानेंगे तो निश्चित तौर पर अपने पैर पर कुल्हाड़ी आप खुद मारेंगे, क्योंकि दिलीप जायसवाल को जो अध्यक्ष पद पर बिठाया गया है तो ये केंद्रीय नेतृत्व के आशीर्वाद से बिठाया गया है ना, उनके दिशा निर्देश पर बिठाया गया है ना।
जी। बिल्कुल।
हाँ, ये बात ठीक है कि दिलीप जायसवाल कलवार जाति से आते हैं, वैश्य समाज को अब साधना था, ये राजनीतिक वजहें हैं। और जहां पर और राजनीतिक वजह में आप कह लीजिए जाति की भूमिका बहुत इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन आप इस बात को कैसे दरकिनार कर सकते हैं, इनकार कर सकते हैं कि वो पार्टी के अध्यक्ष हैं, और जब पार्टी के अध्यक्ष हैं तो उनका फरमान बहुत इंपॉर्टेंट है।
बिल्कुल। जी।
और बीजेपी जैसी पार्टी में कोई इंडिविजुअल कितना भी बड़ा मंत्री हो, वो पार्टी से ऊपर नहीं हो सकता।
जी।
सो, और यही बात, यही चीज साबित करना चाह रहे हैं दिलीप जायसवाल।
जी।
वो कद मान लीजिए नरेंद्र मोदी का हो सकता है, वो प्रधानमंत्री हैं, उनके नाम पे पार्टी जीतती और हारती है, लेकिन इसको लेकर के भी अंदर बहुत तेज कुलबुलाहट होती है, बहुत तरह की बातें होती है।
हम्म। जी।
लेकिन बिहार के स्तर पर ऐसे कोई नेता नहीं है जो पार्टी से ऊपर उनका कद हो सकता है। और इसलिए बतौर प्रदेश अध्यक्ष, बतौर संगठन के मुखिया के तौर पर दिलीप जायसवाल सरकार में भले ही जूनियर हो, लेकिन संगठन में वो सीनियर है। इसीलिए सीनियर के तौर पे उन्होंने मैसेज देना शुरू कर दिया कि दोनों उप मुख्यमंत्री एक अमुक दिन, सप्ताह में सात दिन होते हैं, आप अपने घर पे ही बैठ करके दो घंटे लोगों से मिलिए, कार्यकर्ताओं से मिलिए, उनकी सुनवाई करिए और फौरन समस्या का समाधान करिए।
हम्म। जी।
और इसमें कोई बात आती है तो हमें आगे बताइए और क्या दिक्कतें आ रही है, लेकिन कार्यकर्ताओं से बेहतर समन्वय करिए, जनता से बेहतर तालमेल करिए, क्योंकि हमें आगे चुनाव में जाना भी। और यही दिलीप जायसवाल ने अध्यक्ष बनते ही जेपी नड्डा का आशीर्वाद प्राप्त किया और उसके बाद फौरन अपनी योजनाओं को क्रियान्वित करना शुरू कर दिया। तो आप कह सकते हैं कि अध्यक्ष ने अपनी ताकत दिखानी शुरू कर दी।
बिल्कुल, ताकत दिखानी शुरू कर दी। एक और मामला है जब ताकत दिखाने वाली बात आती है, गया में बीजेपी से जुड़े बड़े नेता हैं, मंत्री हैं प्रेम कुमार, उन्होंने कुछ ऐसा बयान दे दिया है एकदम बवाल समझ गया है। वहाँ लोकल बॉडी को लेकर उन्होंने कुछ कहा है, क्या मामला है पंकज जी?
देखिए, इस तरीके से बवाल मच गया है कि प्रेम कुमार बीजेपी कोटे से मंत्री हैं और मंत्री हैं तो उन्होंने कह दिया है कि लो, लोकल बॉडी इलेक्शन में कुछ गलत लोग चुन करके आ गए।
हम्म। जी।
अब इस बात का इस कदर से बयान बवाल मच गया है कि कोतवाली थाने में जो वार्ड संख्या 11 के पार्षद कुंदन कुमार हैं, उन्होंने डॉक्टर प्रेम कुमार के खिलाफ जो है एफआईआर दर्ज करने के लिए आवेदन दे दिया और उन्होंने ये लिखा है कि डॉक्टर प्रेम कुमार ने नगर निगम के बारे में अपशब्द भाषा का प्रयोग किया है, इसलिए इन पर निश्चित कार्रवाई की जाएगी।
हम्म। हम्म। जी।
अब हालत इस कदर से बढ़ गई है, उत्तेजना इस कदर बढ़ गई है कि मंत्री प्रेम कुमार मुझे मिल जाएं तो मैं उन्हें जिंदा जला दूंगी।
जी।
ये डिप्टी मेयर चिंता देवी कह रही हैं, ये अपने आप में एक ऑफेंस है।
बताइए। जी।
अब आप समझिए, पर इस तरह का बयान कौन दे रही हैं? तो चिंता देवी दे रही हैं।
हम्म।
और चिंता देवी कह रही हैं कि मीडिया के सामने कह रही हैं कि वो मिल जाएं तो उनको हम जिंदा जला देंगे।
जी।
अब समझिए, उन्होंने ऑन कैमरा खुलेआम धमकी दे डाली है। अब सवाल यह है कि बीते दिनों मंत्री प्रेम कुमार एक कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे और उस समय उन्होंने कहा था कि गया नगर निगम के पार्षद, मेयर, डिप्टी मेयर गलत चुन करके आ गए हैं। इसी मुद्दे पर गया नगर निगम के कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई थी और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में गया नगर निगम के तिरपन वार्ड पार्षद सहित मेयर, डिप्टी भी, डिप्टी मेयर भी उपस्थित हुए थे।
हम्म।
और इस मैटर को इस तरीके से पॉलिटिसाइज कर दिया गया कि डिप्टी मेयर चिंता देवी आग बबूला हो गई और मीडिया के समक्ष कहा कि डॉक्टर प्रेम कुमार हम लोग को कहते हैं गलत चुनकर आ, आ गए हैं, बताइए हम लोग अपने आप से चुनकर तो नहीं आए हैं, जनता ने हमें वोट दे करके चुना है और अगर वो हमें मिल जाए तो हम उनको जिंदा जला देंगे।
जी। बिल्कुल। हम्म।
ये बात कह रही हैं चिंता देवी। तो समझ लीजिए कि एक बिहार सरकार के मंत्री को डिप्टी मेयर इस तरीके से धमकी दे रही हैं, इसलिए गया में बवाल मचा हुआ है। और निश्चित तौर पर प्रेम कुमार बीजेपी के बड़े नेता हैं, आपको मैं ये बताना चाहूंगा।
हम्म। जी।
और प्रेम कुमार के खिलाफ इस तरह की बात करना और वो भी गया के डिप्टी मेयर द्वारा करना, वो भी ऑन कैमरा करना, अपने आप में एक ऑफेंस है।
हम्म।
उन्होंने तो कहा है कि गलत व्यक्ति, गलत लोग चुन करके आ गए हैं, पर ये तो कह रही हैं, खुलेआम कह रही हैं कि वो मिल जाए तो मैं जिंदा जला दूंगी। तो आप समझ लीजिए कि दरअसल ऑफेंस क्या है।
जी।
पर बिहार में कई जगह पर ये पॉलिटिक्स का तरीका है, इस तरह की बात इन्होंने कर दी चिंता देवी ने।
हम्म।
अब भले ही इनको नेगेटिव पब्लिसिटी मिलेगी, पर पब्लिसिटी मिल तो रही है, हम आप चर्चा तो कर रहे हैं।
जी।
और अब इनकी चर्चा बिहार में होने लगेगी कि इन्होंने कैसे कद्दावर मंत्री प्रेम कुमार के बारे में ऑन कैमरा इस तरह की बातें की।
जी।
तो ये भी एक तरीका होता है अपने आप को चमकाने का। लेकिन गया में फिलहाल इस बात को लेकर के बवाल मचा हुआ है।
हम्म।
अब ये देखने वाली बात होगी कि दरअसल एफआईआर किसके खिलाफ दर्ज होता है, क्योंकि इस मामले को जाति से भी जोड़ा जा रहा है।
हम्म। जी।
वैसे प्रेम कुमार भी जो है उन उनके उनके त, उनके तरफ से अभी कोई एफआईआर के लिए आवेदन दिया नहीं गया है, लेकिन मामला काफी ज्यादा पॉलिटिसाइज्ड हो गया है, मामला काफी ज्यादा तूल पकड़ चुका है।
हम्म। हम्म।
नगर निगम के लोग प्रेम कुमार के खिलाफ बयान दे रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, लेकिन अभी प्रेम कुमार के तरफ से इस बारे में कोई जवाब नहीं आया।
जी। बिल्कुल, तो देखना दिलचस्प होगा क्या जवाब आता है और साथ ही जो एफआईआर की बात हो रही है वो किसके ऊपर होती है, किन धाराओं में होती है, नज़र बनी रहेगी हमारी। बाकी चर्चा में दिलीप जायसवाल जो नए बीजेपी के अध्यक्ष हैं बिहार के, उनका फरमान भी है। चर्चा लगातार बिहार में ऐसी राजनीतिक होती रहेंगी, चलती रहेंगी, हमारी नज़र बनी रहेगी, आप तक ऐसे ही पहुंचाते रहेंगे। आप देखते रहिए टीवी नाइन बिहार झारखंड। शुक्रिया।